नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन पहली बार ग्रुप सी स्क्रीनिंग में एक नया प्रयोग करने जा रहा है साथियों, वो विस्तार से आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। इसके अलावा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हरियाणा का विश्वसनीय चैनल जो लगातार आप तक भर्तियों से रिलेटेड अपडेट पहुंचाता है। तो चलिए साथियों देख लेते हैं बड़ी खबर। पहले तेरह ग्रुपों की बारह हज़ार पोस्ट के लिए होगी परीक्षा। तो साथियों चौबीस और पच्चीस को जो एग्ज़ाम होना है बारह हज़ार छः सौ दस पदों पर, इसके लिए तैंतीस हज़ार युवा एग्ज़ाम देने वाले हैं। आयोग के चेयरमैन साहब ने कहा है कि बारह हज़ार छः सौ दस पदों के लिए तेरह ग्रुपों की परीक्षा होगी। पंचकुला में अधिक संख्या में युवाओं की परीक्षा करवाई जाएगी। ये साथियों पहले भी आपको पता है, ये न्यूज़ें बार बार आप देख चुके हो। पंचकुला में इक्कीस सेंटर बनाए गए हैं और करनाल में चौबीस सेंटर बनाए गए हैं। इसके अलावा ज़रूरत पड़ी तो कुरुक्षेत्र में भी एग्ज़ाम करवाए जा सकते हैं। ये तो थी साथियों मुख्य मुद्दे की बात। ग्रुप डी वालों की बात करें तो ग्रुप डी के ग्यारह लाख के पार हो सकती है संख्या। दस लाख चौवन हज़ार युवा पहले ही आवेदन कर चुके हैं। अब पचास हज़ार या इससे अधिक युवाओं को आवेदन करने की संभावना है। ग्रुप डी का एग्ज़ाम सीईटी है वो सितंबर में लिया जाएगा। आयोग ने एनटीए को लेटर लिख दिया है, ये जानकारी भी आपको पता है। लेकिन पहली बार क्या प्रोसेस शुरू होने जा रहा है वो देखिएगा साथियों, यहाँ से देखना बहुत ज़रूरी है। आयोग की ओर से जल्द ही ग्रुप सी की स्क्रीनिंग परीक्षाओं का शेड्यूल है, यानी कि पूरा शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा और जून के बाद जुलाई में परीक्षा होगी। यानी कि साथियों बत्तीस हज़ार पदों के लिए स्क्रीनिंग परीक्षा है वो जुलाई में पूरी कर ली जाएगी। जून से परीक्षाएं शुरू हो गई हैं, एक महीने में आपके सभी एग्ज़ाम ले लिए जाएंगे, ऐसा दावा किया गया है। लेकिन मुख्य बात यह साथियों, ग्रुप सी के स्क्रीनिंग टेस्ट में बायोमेट्रिक आधार बेस्ड होगी, यानी कि आधार बेस के ऊपर ही आपकी बायोमेट्रिक करी जाएगी ग्रुप सी के स्क्रीनिंग टेस्ट में बैठने से पहले। जो साथियों एग्ज़ाम टाइम में बायोमेट्रिक होती है वो आधार बेस्ड रहने वाली है, ये फैसला आयोग ने लिया है। तो ये थी बड़ी अपडेट। इसके अलावा जो नया शेड्यूल है वो भी आपको जल्द ही देखने को मिल सकता है, क्योंकि जुलाई में ही एग्ज़ाम की बात की जा रही है। तो इसी महीने आपका जो शेड्यूल है या इसी जो नेक्स्ट वीक है इसमें आपका शेड्यूल अपलोड कर दिया जाएगा, ऐसी संभावनाएं हैं। आप भी अगर लगातार ऐसी भर्तियों से रिलेटेड जानकारी पाना चाहते हैं तो चैनल के साथ बने रहें। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।